जैसे कि आपको पता है कि भाई जो 19 और 20 तारिक को जेल वाड़ाट का एक्जाम था ठीक है एक्जाम संपन हो गया अच्छे से हो गया कोई दिक्कत ने हुई और जितनों लोगों ने दिया है वो लोग आकर ला सकते हैं क्योंकि अंसर सीट क्या आ गई है वैसे तो आप देखेंगे जिस दिन आप पेपर देखा है तो उसी दिन किसी बहुत सारी इंस्टूड़े जिनोंने अंसर सीट निखाल दे और लगबाग वो सही भी होती ठीक है पर ऑफिशल अंसर सीट में कुछ लोगों को नहीं पता चला तो वो हमारे माद्दिम से पता चल जाएगा ठीक है तो जेल वाडर का जो एक्जाम किया था पुरुसरों महिलाओं के जेल वाडर के जेल वाडर और फायर मेंट जो एक्जाम हुआ था ठीक है 2016 से भरती आई थी परपी 2020 में हो पाया उननीस और 20 तारीक को दो पालियों में offline exam करवाए गया था ठीक है उसके अंसर सीट जो है ना मतलब कुन जी वो क्या है वेबसाइट पर अपडेट हो गई है इसको जाकर करके आप चेक आउट कर लीजेगा और यह रहेगी कब तक यह important चीज है कि यह 22 आज दिनांग 22 तारीक है नहीं लग रहे हैं तो यह मान के चलिए कि आपको रेस बढ़ी अरसा करनी चाहिए क्योंकि आर्मोस दोसों में हो जाएगा क्यों पेपर के लेवल टफ था रिजनिंग और मैथ रिजनिंग को बोलेंगे थोड़ा बहुत तफ था हां कुछ पोर्शन थोड़े टफ थे पर मैस ठी के लिबल बहुत अच्छा था यहाँ अच्छा था जो नॉमर meer दिजो वेक्ति नहीं पढ़ रहा है नहीं पढको गइए तो इसहा सबूस Reagency और अच्छे सर दुनियातरी दिया देखा है तो कोईgos क्हां मोडaires को सब्ढ़ा रहें थो b अपने अच्छे से बैगरोंड का पढ़ा हुआ है तो ही आप कर पाएंगे बाकि एक दो कोशन उसमें गलत भी थे जो आप जानते हैं ठीक है मुझे उससे बताने क्यों जो नहीं है और उसके लिए परिशान मिना आयोग आपको उसके अलग से नमबर देगा ठीक है तो यह छ अब भी देखें तो हम यह नहीं कहेंगे टफ रहा है रिजन क्या है जो को चार सक्षन होते हैं ठीक है चार सक्षन होते हैं हमेशे द्हननम का चार सक्षन है एक हिंदी है और एक जीसे है और एक रिजनिंग और एक मैथ है ठीक है यदि इन दोनों सब्जेट को धीला किया ह है इन दोनों में वह टाइट करेगा यही इसका रूल होता है यही अग्जाम का रोल होता है कि एक portion हलका रखेगा तो 3 portion, sorry,ry एक portion है धी मजबुत रखेगा तो 3 portion का रहेगा वह हलका राएगा तो आप इस exam में क्याएति हिंदी ठीख करने लाइक थी पर जिस जो थी हो थोड़ी से टुफ थी ठीक है वहrences बहुत आया अपके जो करने लाइक है वह कर आप आराम से कर सकते थे नहीं आराम तो बोलो गलत हो जाएगा ने तो बच्चे कहेंगे अरे अच्छा हाँ ये मान के चलो कि यदि आपने 120 बोले हैं यदि 120 आपने अच्छे किया है कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि तीस कोश्चन में मान सकता हूं और टफ होंगे जो रिजिनिंग दस रिजिनिंग के दस इंदी के और द चाहे आप केसी भी कटेकरी में हैं तो आपको रेस करनी चाहिए आराम से आपका होने के काफी हथ तक छांसे रहेंगे ठीक है बाकि आप किसी चक्क्रम ना पड़ें अपने तियारी बारी करते रहें और जो UPSI से रिलेटेड जो इंफोर्मेशन है वो धीरे देरे आती रह रही है आज पेपर में आया एक दो दिन हो गए ठीक है तो पेपर में भी ये चल रही है चलो वह तो एक खायर बात है अलग सीज़ें उसको पहां अभी बाद नहीं करेंगी कोई बहुत बात है हम लोग यह पर कर चुके ठीक है तो इस वीडियों लेगा इतना ही तैंक्यों बात है